नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं उत्तराखंड के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। इसके अलावा अगर आपने और पार्टों को नहीं देखा है तो उन्हें भी दोस्तों प्लेलिस्ट में आकर स्पीड बढ़ाकर जरूर से देख लीजिएगा। पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? यानी कि तीन तो दोस्तों सुमेलित होंगे और कोई एक इनमें से सुमेलित यहाँ पर नहीं होगा। क्रीड़ापथ उत्तरांचल, राजेश मोहन उप्रेती। दोस्तों एक तरफ पुस्तक दी हुई है, एक तरफ उनके लेखक दिए हुए हैं। तो क्रीड़ापथ उत्तरांचल राजेश मोहन उप्रेती बिल्कुल सही है। कुमाऊं की चित्रकला यशोधर मठपाल। अब सिर्फ इतना ही आ सकता है कि कुमाऊं की चित्रकला पुस्तक के लेखक कौन है, एक नंबर के लिए सिर्फ यही पूछ, पूछ लिया जा सकता है एग्जाम में। तो यशोधर मठपाल बिल्कुल सही है। हिमालय का इतिहास मदन चंद्र भट्ट, ये भी सही है। हिमालय के खस दोस्तों आचार्य धर्मानंद नहीं होगा, इसका सूत्र का D D Sharma, D D Sharma है हिमालय के खस, तो इसका सूत्र जो है ऑप्शन नंबर डी। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कुनकुन खाल दर्रा स्थित है, चमोली, पिथौरागढ़ या फिर उत्तरकाशी। दोस्तों कुनकुन खाल दर्रा ये जो स्थित है दोस्तों ये कहाँ हो जाएगा हमारा चमोली में। दर्रों से भी दोस्तों अक्सर प्रश्न बनते हैं, दर्रे, ग्लेशियर, पर्वत, यहाँ से दोस्तों अक्सर एग्जाम में प्रश्न बनते हैं और हर एग्जाम में लगभग लगभग यहाँ से प्रश्न आता है। इसके अलावा दोस्तों चमोली में जैसे नीति आपने सुना ही होगा, लिपुलेख पिथौरागढ़ का प्रसिद्ध है। नीति, माणा, किंगरी बिंगरी, डुंगरीला, ये सब दोस्तों चमोली में है। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। बाकी मुलिंगला, थांगला, ये सब दर्रे दोस्तों उत्तरकाशी में है। तो इसका क्षेत्र जो कुनकुन खाल दर्रा हमारा चमोली जनपद में। अगला प्रश्न है, गणतंत्र दिवस के अवसर पर अब तक कौन सी झांकी प्रस्तुत नहीं की गई है? रम्माण दोस्तों की गई है, बिल्कुल सही उत्तर है रम्माण दोस्तों 2016 में। ग्रामीण पर्यटन दोस्तों ये 2018 का है, ग्रामीण पर्यटन 2018 में झांकी प्रस्तुत की गई थी। जड़ी बूटी दोस्तों ये 2014 में प्रस्तुत की गई थी, 2014 में। तो जागेश्वर धाम पर दोस्तों अभी तक कोई झांकी प्रस्तुत नहीं की गई है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी केदारनाथ होता तो होता भी, लेकिन जागेश्वर धाम पर दोस्तों झांकी अभी तक प्रस्तुत नहीं की गई, तो इसका क्षेत्र है ऑप्शन नंबर डी। अगला है, Jaunsar Bawar East India company ने किस वर्ष अपने अधीन में लिया? तो ये हो जाएगा दोस्तों इसका सही उत्तर 1815 में, 1815। तो ये आपको दोस्तों बिल्कुल याद रखना है। सुदर्शन शाह से भी दोस्तों, सुदर्शन शाह ने भी टिहरी की स्थापना की दोस्तों, टिहरी नगर की 28 दिसंबर 1815 को। दोस्तों 1815 की बात है जब ब्रिटिश इंडिया कंपनी ने जौनसार बाबर क्षेत्र को भी अपने अधीन ले लिया था। तो इसका क्षेत्र जो ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, क्योंकि दोस्तों ये सब उसी समय हुआ था उत्तराखंड में ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन, फिर उत्तराखंड में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना। अगला प्रश्न है, विष्णु प्रयाग जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है?
बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों ये विष्णु प्रयाग वाला। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अलकनंदा पर है, क्योंकि और ऑप्शन तो बहुत दूर दूर के हैं। तो विष्णु प्रयाग जल विद्युत परियोजना दोस्तों चमोली जनपद में है, अलकनंदा पर है, ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। और कितने मेगावाट के दोस्तों? तो 650 मेगावाट की है। मेगावाट भी आपको याद रखना है, विष्णु प्रयाग जल विद्युत परियोजना 650 मेगावाट की है। टिहरी बाँध से दोस्तों 12 प्रतिशत रॉयल्टी के रूप में उत्तराखंड को बिजली मिलती है मुफ़्त में। और टिहरी बाँध के दोस्तों दूसरा जो बाँध उत्तराखंड में विष्णु प्रयाग जल विद्युत परियोजना, इससे भी 12 प्रतिशत रॉयल्टी के रूप में दोस्तों मिलता है। तो इस वजह से दोस्तों ये प्रश्न महत्वपूर्ण हो जाता है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ़। अगला प्रश्न है यहाँ पर, गढ़वाल का राइजिंग मैन, गढ़वाल का या गढ़वाल के राइजिंग मैन के नाम से जाने जाते हैं। जबरदस्त क्वेश्चन दोस्तों, एग्जाम में क्या पता पूछ लिया जाए, बाकी इनके बारे में पूछा ही जाता है। तो इसका क्षेत्र का भोला दत्त चंदोला को दोस्तों जाना जाता है गढ़वाल का राइजिंग मैन। कुंवर सिंह नेगी को दोस्तों जाना जाता है गढ़वाल का हातिम ताई। फॉरेस्ट गार्ड में यही आया था कि गढ़वाल का हातिम ताई किसे कहा जाता है, तो कुंवर सिंह नेगी को। इस बार प्रश्न है गढ़वाल का राइजिंग मैन किसे, भोला दत्त चंदोला को। तारादत्त गैरोला दोस्तों ये तो खैर महत्वपूर्ण नहीं है। गढ़वाल जन जागरण का दोस्तों पिता कहा जाता है तारादत्त गैरोला को, गढ़वाल जन जागरण का पिता। घनानंद खंडूरी दोस्तों ये भुवन चंद्र खंडूरी के दादाजी, ये दोस्तों दानवीर कर्ण इनको कहा जाता है। तो इसका क्षेत्र हो जाएगा यहाँ पर हमारा गढ़वाल का राइजिंग मैन भोला दत्त चंदोला। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये सभी आपको याद हो गए होंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है, महिला जागृति नामक पत्रिका का संपादन किसने किया था? सभी महिलाओं के नाम दिए हैं, गौरा देवी, तुलसी देवी, भागीरथी देवी या कुंती वर्मा। तो गौरा देवी दोस्तों नहीं है, इसका क्षेत्र है जौहार की तुलसी देवी। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। 1932 में दोस्तों कुंती वर्मा को जिंदा या मुर्दा पकड़ने का आदेश भी जारी हुआ था। तो यहाँ पर महिला जागृति पूछा है तो हो जाएगा तुलसी देवी। अगला प्रश्न है, नंदा राजजात का जिक्र किस पुस्तक में मिलता है? अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास, गीत गोविंदम जयदेव, हर्षचरित बाणभट्ट। तो इसका क्षेत्र का दोस्तों हर्षचरित में मिलता है नंदा राजजात जो यात्रा दोस्तों उसका जिक्र। नंदा राजा दोस्तों यात्रा जो है इसको हिमालय का महाकुंभ भी कहा जाता है, हिमालय का महाकुंभ भी इसे कहा जाता है। बारह वर्षों में दोस्तों एक, एक बार होती है। इससे पहले दोस्तों 2014 में हुई थी और उससे भी पहले दोस्तों 2000 में हुई थी, सन 2000 में हुई थी। और इसके अलावा अभी दोस्तों जो होगी, क्योंकि 2012 में होनी चाहिए थी, बारह वर्ष में होती है, किसी कारण दोस्तों नहीं हो पाई थी। फिर तेरह में आपको बताया कि केदारनाथ आपदा ये सब हो गया था, फिर दोस्तों ये हुई थी 2014 में। अब अगले दोस्तों अगले बारह वर्ष में अब होगी फिर चौदह, अगर बारह जोड़ लेंगे तो 2026 के समय, बाकी जब भी होगी छब्बीस सत्ताईस, तो ये आपको याद रखना है। तो इसका क्षेत्र हो जाएगा दोस्तों, इसका जिक्र किसमें मिलता है, तो ये हो जाएगा यहाँ पर हर्ष चरित में मिलता है, इसका सही उत्तर है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है।
और इसका अंतिम पड़ाव दोस्तों कौन सा है? ये भी एग्जाम में आया था, नंदा राजजात यात्रा का अंतिम पड़ाव कौन सा है दोस्तों? ये हो जाएगा होमकुंड, होमकुंड ये भी चमोली में ही है, ये भी आपको याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो एक तरफ दोस्तों ये ब्लॉक दिए हुए हैं, विकासखंड दिए हुए हैं, एक तरफ दिए हुए हैं उनके जनपद। ओखल कांडा दोस्तों नैनीताल में है, बिल्कुल सही है। मूनाकोट दोस्तों ये पिथौरागढ़ में है, सल्ट अल्मोड़ा में है। अब ये तीन आगे दोस्तों अपने आप ही गलत हो जाएगा। जाखड़ीधार, जाखड़ीधार दोस्तों पौड़ी नहीं है, पौड़ी नहीं है दोस्तों, ये टिहरी में है, टिहरी में है ये जाखड़ीधार। तो इसका सही उत्तर है हमारा ऑप्शन नंबर सी। तो बाकी सभी सही है। ओखलकांडा ब्लॉक यही है, नैनीताल में ही, मूनाकोट पिथौरागढ़, सल्ट अल्मोड़ा, जाखड़ीधार टिहरी। अगला प्रश्न दोस्तों जबरदस्त क्वेश्चन है, क्या पता दोस्तों हो सकता है कि आने वाले एग्जाम में ये प्रश्न आपको देखने को मिल जाए। उत्तराखंड में पहली बार इन्वेस्टर्स समिट का आयोजन कब किया गया? अब ऑप्शन देखिए दोस्तों, आयोग के ऑप्शन भी इसी तरह से रह रहे हैं आजकल। तो ये दोस्तों सात आठ अक्टूबर सभी में लगा हुआ है। अब ईयर आपको बताना है, तो ये हो जाए दोस्तों सात से आठ अक्टूबर 2018 को उत्तराखंड में पहली बार इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया गया। ये दोस्तों इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि पीएम मोदी ने दोस्तों खुद इसका उद्घाटन किया था, तो इस वजह से दोस्तों ये प्रश्न महत्वपूर्ण हो जाता है। बाकी देहरादून का दोस्तों जो राजीव गांधी स्टेडियम है यहाँ ही हुआ था 2018 में। तो याद रखिएगा सात से आठ अक्टूबर 2018 को उत्तराखंड में पहली बार इन्वेस्टर समिट का आयोजन हुआ था। अगला प्रश्न है उत्तराखंड में निम्न में से सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर दोस्तों एन एच, एन एच सात। तो ये आपको दोस्तों बिल्कुल याद रखना है। ये जो एन एच सात दोस्तों ये बहुत लंबा है। एक तो पंजाब से हरियाणा होते हुए हिमाचल प्रदेश, विकासनगर, देहरादून होते हुए दोस्तों दून से लेकर ये माणा तक जाता है, माणा तक, माणा दोस्तों चमोली तक। तो इतना लंबा है देखिए, पंजाब से यहाँ से पूरा आता है, तो सबसे लंबा है दोस्तों ये वैसे भी। तो उत्तराखंड में भी इसी की लंबाई है। तो ये जगह एन एच सात। एन एच चौंतीस पर दोस्तों गंगोत्री है या यमुनोत्री है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। एन एच चौंतीस पर गंगोत्री है या फिर यमुनोत्री है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला पंद्रह वर्षों में दोस्तों बारह सौ पंद्रह नहीं है, क्वेश्चन नंबर बारह है। पंद्रह वर्षों में आयोजित होने वाला जगनी मेला किस जनपद में लगता है? अभी दोस्तों जैसे हमने देखा कि बारह वर्षों में नंदा राजा लगता है, जैसे कुंभ मेला भी दोस्तों बारह वर्षों में लगता है, अर्ध कुंभ छह वर्षों में लगता है, ताकि और भी दोस्तों कई हैं, कोई तीन साल में एक बार लगता है कोई मेला, ये दोस्तों एक पंद्रह वर्षों में लगता है। तो इस वजह भी दोस्तों महत्वपूर्ण हो जाएगा कि पंद्रह वर्षों में एक ही बार लगता है। तो ये दोस्तों जगनी मेला जो है ये लगता है दोस्तों पिथौरागढ़ में, पंद्रह वर्षों में एक बार लगता है, तो इस वजह से महत्वपूर्ण हो जाएगा। कंडाली या किरजी उत्सव दोस्तों ये भी पिथौरागढ़ में होता है, भोटिया जनजाति का, तो ये दोस्तों बारह वर्षों में होता है, तो इस वजह से ये महत्वपूर्ण है। बाकी ऑप्शन दोस्तों गजब के देखिए, चमोली, काशीपुर, डुंडा, उत्तरकाशी। तो लग सकता है कि डुंडा उत्तरकाशी में होगा, नहीं, पिथौरागढ़ में याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आदित्य नारायण पुरोहित का संबंध है। परीक्षा वाणी में दोस्तों ये प्रश्न आपको मिल जाएगा। बाकी और जो ऑप्शन है इनके बारे में भी हम बात करेंगे।
तो आदित्य नारायण पुरोहित दोस्तों ये क्या है? ये हैं दोस्तों वनस्पति वैज्ञानिक। वनस्पति वैज्ञानिक ये आपको याद रखना है। अंतरिक्ष वैज्ञानिक दोस्तों नीलांबर पंत, इनका नाम याद रखिए, नीलांबर पंत अंतरिक्ष वैज्ञानिक। भूवैज्ञानिक खड़क सिंह वल्दिया, इनका नाम याद रखिए, क्योंकि परीक्षा वाणी में दोस्तों जो व्यक्तित्व वाला चैप्टर है पीछे उसमें सब आपको मिल जाएगा। भूवैज्ञानिक खड़क सिंह वल्दिया याद कर लीजिए, अंतरिक्ष वैज्ञानिक नीलांबर पंत, वनस्पति वैज्ञानिक आदित्य नारायण पुरोहित। कृषि वैज्ञानिक भी बहुत आते हैं, जैसे ब्रज नंदन घिल्डियाल, इनका नाम आप याद रख सकते हैं कृषि वैज्ञानिक में। तो आदित्य नारायण पुरोहित दोस्तों ये हो जाएंगे वनस्पति वैज्ञानिक। अगला, लता मंगेशकर ने किस गढ़वाली फिल्म में गाना गाया था? मेगा ऑप्शन देखते हटा देंगे। चक्र चाल, चक्रचाल हो गया, चक्रचाल। तेरह सौ दोस्तों ये तो राज्य निर्माण पर आधारित थी, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों रैबार। बिल्कुल याद रखिएगा, लता मंगेशकर ने किस गढ़वाली फिल्म में गाना गाया था? तो रैबार में। आयोग दोस्तों लता मंगेशकर का जन्म कब हुआ था ये भी पूछ चुका है, तो इंदौर में हुआ था। इंदौर आपको पता है कि मध्य प्रदेश में है, और इंदौर दोस्तों लगातार स्वच्छ शहर भी रहते हैं, इस वजह से इंदौर का नाम भी आता है। और अभी दोस्तों हाल ही में यूकेपीएससी या कोई पेपर हुआ था या विधानसभा का जो पेपर हुआ था उसमें दोस्तों लता मंगेशकर की मृत्यु कब हुई थी वो डेट दोस्तों पूछ ली गई थी, किसी एग्जाम में आया था अभी हाल फिलहाल के ही। तो 6 फरवरी 2022 को दोस्तों लता मंगेशकर की मृत्यु हुई थी। तो दोस्तों आयोग लता मंगेशकर से पहले भी प्रश्न पूछ सकता है, क्या पता एक गढ़वाली फिल्म में गाना गाया था रैबार, ये पूछ ले। बाकी मृत्यु याद रख लीजिएगा, फिर से रिपीट हो जाएगा। तो 6 फरवरी 2022, जन्म कहाँ हुआ था? इंदौर में हुआ था। जन्म वर्ष दोस्तों आ सकता है उन्नीस सौ उनतीस, बाकी पूरी डेट याद हो तो देख लीजिएगा। बाकी उन्नीस सौ उनतीस में इनका जन्म हुआ था, क्या पता पूछ लिया जाए। अगला प्रश्न है, हिमाद्री थपलियाल का संबंध किस क्षेत्र से है? तो हिमाद्री थपलियाल दोस्तों पर्वतारोही नहीं है। पर्वतारोही में दोस्तों नाम रखना याद रखना आपको शीतल राज का। अभी हाल ही में इनसे प्रश्न बना था, सबसे युवा हैं शीतल राज, पिथौरागढ़ की हैं, रिकॉर्ड बनाए थे उन्होंने। हॉकी में दोस्तों वंदना कटारिया का नाम आपको याद रखना है। तो हिमाद्री थपलियाल का संबंध दोस्तों शूटिंग से, बॉक्सिंग से नहीं है, शूटिंग से याद रख लीजिएगा, शूटिंग है शूटिंग, बॉक्सिंग नहीं। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का कितना, उत्तराखंड का क्षेत्रफल देश के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? बिल्कुल आसान प्रश्न है दोस्तों, ऐसे प्रश्न भी एग्जाम में आते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों उत्तराखंड का क्षेत्रफल हमारा तिरपन हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर तो है। ये भारत के <clears throat> बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर के कितना प्रतिशत दोस्तों? ये हो जाएगा एक दशमलव छह नौ प्रतिशत। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, मलारी के समाधानों की खोज हुई थी। कई बार दोस्तों ये प्रश्न पूछा गया। तो उन्नीस सौ छप्पन में दोस्तों सिपरसा डबराल के द्वारा दोस्तों मलारी के समाधानों की खोज की गई थी। तो ये भी दोस्तों याद रखिएगा, सिपरसा डबराल दोस्तों चारण उपनाम से भी जाना जाता है। तो मलारी के समाधानों की खोज की थी दोस्तों किसने? सिपरसा डबराल चारण ने उन्नीस सौ छप्पन में। तो याद रख लीजिएगा, बन सकता है एग्जाम में।
अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में बोली भाषा संस्थान, उत्तराखंड में बोली भाषा संस्थान की स्थापना की गई है। देवप्रयाग, द्वाराहाट, गौचर या रुद्रपुर। दोस्तों ये है गौचर में, गौचर दोस्तों चमोली में है। और उत्तराखंड बोली भाषा संस्थान दोस्तों चमोली में 2016 में दोस्तों स्थापित किया गया था, 2016 में, ये याद रखना आपको। उत्तराखंड भाषा संस्थान दोस्तों ये कहाँ है? तो देहरादून में है। 24 फरवरी 2010 को दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी उत्तराखंड भाषा संस्थान की। और फिर उसके आगे नाम क्या गया दोस्तों, पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल जोड़ा गया। और उत्तराखंड बोली भाषा संस्थान ये है गौचर में, और उत्तराखंड भाषा संस्थान देहरादून में अंतर है, इसलिए दोनों मैंने आपको बताए। तो ये हो जाए दोस्तों गौचर, गौचर चमोली। अगला प्रश्न है, प्लास्टिक से डीजल बनाने का देश का पहला संयंत्र स्थापित किया गया है देहरादून, गुरुग्राम, गुरुग्राम हरियाणा दोस्तों जो गुड़गांव है वही है गुरुग्राम, चंडीगढ़। तो दोस्तों ये किया गया है देहरादून में। प्लास्टिक से डीजल बनाने का देश का पहला संयंत्र, इस वजह से दोस्तों महत्वपूर्ण है कि पहला है। देहरादून में दोस्तों किया गया है ओएनजीसी में, भारतीय पेट्रोलियम जो संस्थान दोस्तों यहाँ किया गया है। और ये कब किया गया दोस्तों? 2019 में किया गया था, शायद जहाँ तक मुझे याद है वो अगस्त का महीना था, अगस्त 2019 में ये किया गया था। तो प्लास्टिक से डीजल बनाने का देश का पहला संयंत्र हो जाएगा दोस्तों देहरादून में ओएनजीसी में 2019 में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में सर्वाधिक गन्ना उत्पादक जिला है। सर्वाधिक गन्ने का दोस्तों जो उत्पादन होता है ये होता है दोस्तों उधम सिंह नगर में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। पहले नंबर पर दोस्तों गन्ना उत्पादन उधम सिंह नगर का है, दूसरा दोस्तों हरिद्वार का है, ये याद रखिएगा। अगर दोस्तों सर्वाधिक, चलो गन्ना हमने देख लिया है, गेहूं भी देख लेते हैं, धान भी देख लेते हैं। गेहूं उत्पादन में दोस्तों किसका स्थान है पहले नंबर पर? तो देहरादून का है। दूसरे नंबर पर दोस्तों हरिद्वार नहीं, दूसरे नंबर पर गेहूं उत्पादन में दोस्तों उधम सिंह नगर का स्थान है। और यही स्थान दोस्तों गेहूं और चावल में दोनों में सेम है। गेहूं में भी दोस्तों पहला नंबर किसका है? उधम सिंह नगर, नहीं नहीं, पहला नंबर गेहूं में भी और धान में भी, यानी कि धान यानी चावल, चावल और गेहूं में दोस्तों दोनों में जो पहले नंबर पर है दोस्तों देहरादून है और दूसरे नंबर पर उधम सिंह नगर है। और यहाँ पर है गन्ने में, गन्ने में दोस्तों ये हो जाएगा उधम सिंह नगर है, ये आपको याद रखना है। और मडुआ भी दोस्तों, मडुआ ये भी आपने देखा, मडुआ, मडुआ उत्पादन में दोस्तों उत्तराखंड का भारत में तीसरा स्थान है। मडुआ उत्पादन में उत्तराखंड का भारत में तीसरा स्थान है, ये थोड़ा अलग प्रश्न है, इसे भी याद रख लीजिएगा। और यहाँ पर पूछा है सर्वाधिक गन्ना उत्पादक जिला उधम सिंह नगर। दोस्तों ये थे आज के महत्वपूर्ण प्रश्न। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you friend, thank you so much. बाकी तैयारी करते रहिए।